हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो रोज़ की तरह आज भी मैं लेकर आ चुकी हूँ आपके लिए एक बहुत ही काम की वीडियो। इस वीडियो को देखने के बाद आपके मुश्किल से मुश्किल काम बहुत ही आसान हो जाएँगे। तो वीडियो अगर ज़रा सा भी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, भर भर कर शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज का पहला टिप है मेरा इस तरह के स्टैंड को लेकर। इस तरह के स्टैंड हमारे किचन में तो होते ही हैं चाकू, चम्मच वगैरह रखने के लिए, लेकिन जब हम इसमें चाकू वगैरह रखते हैं तो हमारे साथ एक बहुत ही बड़ी दिक्कत आती है। जो भी चाकू या चम्मच वगैरह होते हैं ना, वो क्या होते हैं ना, इस तरह से साइड से निकल जाते हैं। अब इस तरह से ये जो चाकू वगैरह है देखने में भी अच्छे नहीं लगते और बार बार हमें इन्हें संभालना पड़ता है। ये देखिए इस तरह से। तो ये दिक्कत आप लोगों के लिए ना हो, इसलिए देखिए आपको लेना है एक बॉटल और बॉटल को इस तरह से बीच से आपको कट कर देना है। ठीक है, साइज आप नाप लीजिएगा कि कितना बड़ा हमारा स्टैंड है। ये देखिए कुछ इस तरह से, और बस चाकू से कट कर दीजिएगा। ये देखिए जैसे मैंने कट कर लिया है और इसको इसके अंदर आप फंसा दीजिए। अब आप चाकू चम्मच कुछ भी इसके अंदर रखोगे ना, बिल्कुल भी बाहर निकलने वाले नहीं हैं। I hope ये वाला ट्रिक ना आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों, चॉपर का यूज़ तो हम सभी के घर में होता है, लेकिन जब भी हम इसके में कुछ भी चीज़ चॉप करते हैं जैसे प्याज वगैरह, तो क्या होता है इसका जो ढक्कन है ना उस पर सब चिपक जाता है और हमारा जो ये ढक्कन है ना ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है। तो देखिए आपके लिए लेके आई हूँ मैं बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप। आपको क्या करना है, आप ले लीजिए एक पॉलीथीन, कोई भी पॉलीथीन ले सकते हो, और इसके बाद इसको इस तरह से हमें फोल्ड कर देना है। तो फोल्ड करने के बाद ये देखिए इस तरह से गोल गोल हम इसको क्या करेंगे, कट कर लेंगे। ये देखिए जैसे मैंने यहाँ पर कट कर दिया है, जिससे ना एक सर्कल जैसा यहाँ पर बनके तैयार हो जाएगा। बीच से भी आपको एक छोटा सा होल बना देना है, जिससे ये पॉलीथीन है ना आप आराम से इस पे रख पाएं। और जो एक्स्ट्रा पॉलीथीन है ना इसको हम कट कर देंगे। और इसको कट करने के बाद आप कोई भी चीज़ चॉप करोगे ना तो आप देखोगे कि बहुत ही आसानी से वो चॉप हो जाएगी और आपके ढक्कन पर बिल्कुल भी नहीं लगेगी। तो यहाँ देखिए प्याज को मैंने अच्छे से दोबारा से चॉप कर लिया है और जितना भी प्याज है ना वो सारा का सारा आप देख सकते हैं नीचे ही है और जो हमारा ढक्कन है बिल्कुल साफ सुथरा है। ये देखिए इस तरह से आपका ढक्कन बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। तो बहुत ही यूज़फुल टिप है, एक बार से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आई होप ये वाला ट्रिक भी ना आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। दोस्तों, इस तरह के जो बैग होते हैं वो तो हम लोगों के पास होते ही, हम लोगों के घर में होते हैं, पर डेली कुछ ऐसे बैग होते हैं जो हम यूज़ नहीं करते, रखे रहते हैं और रखे रखे क्या होता है इसके ऊपर गंदगी वगैरह जमा हो जाती है। तो आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया अच्छा सा ट्रिक बता रही हूँ जिससे आप ना अपने बैग को बहुत आसानी से रख सकते हैं। देखिए ज़्यादातर इस तरह के जो बैग होते हैं उनका कोई कवर तो हमारे पास नहीं होता है, तो आप क्या कीजिए ना, जो हमारे पुराने पिलो कवर है उनका यूज़ कर लीजिए।
जैसे कि मेरे पास यहाँ पे पुराना ये कवर है तो मैं इसका ना यूज़ नहीं करती हूँ। तो मैं क्या करूँगी, ये जो हमारा बैग है इसको क्या करूँगी, इसी के अंदर डाल दूँगी। ये बिल्कुल बहुत ही अच्छे से इसके अंदर फिट हो जाता है। ऐसा ही लगता है कि जैसे कि ये इसी का कवर है। ये देखिए मैं आपको यहाँ पर करके भी दिखा रही हूँ। तो जितने भी आपके बैग है ना इस तरह के, सारे के सारे आप जितने भी आपके पिलो कवर पुराने हो चुके हैं उनको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। पुराने जो पिलो कवर है उनका भी अच्छे से यूज़ हो जाता है और हमारा जो बैग है उसका बहुत ही बढ़िया से कवर बन के तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं पूरा जो बैग है अच्छे से यहाँ पर फिट हो चुका है। तो ये वाला ट्रिक भी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, इस तरह की यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स मैं अपने चैनल पे लाती रहती हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं अपने अगले ट्रिक की ओर। दोस्तों, दूध एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारे सबके घर में होती है और बच्चे इसे पीते भी हैं। तो दो ट्रिक मैं आपको ऐसी बताने वाली हूँ जो दूध से जुड़ी हुई हैं। तो यहाँ पर देखिए, कभी-कभी क्या होता है, बच्चे सुबह स्कूल जाते हैं और बहुत ही जल्दी होती है और दूध अगर थोड़ा सा भी गर्म हो तो बच्चे उसे पी नहीं पाते हैं। बाद में हमें क्या करता है, थाली में उसे पलटना पड़ता है, ठंडा करना पड़ता है और दोबारा से ग्लास में करना पड़ता है। तो इसके लिए एक बहुत ही यूज़फुल ट्रिक जिससे आपका दूध भी फटाफट से ठंडा हो जाएगा और आपको उसे थाली में भी पलटना नहीं पड़ेगा। आप क्या कीजिए, आपके घर में जो भी स्टील का चाकू है उसको डाल दीजिए इस ग्लास के अंदर। आप देखोगे ना, ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा काम करती है। स्टील का जो चाकू होता है उसमें जो स्टील होती है ना, उसकी वजह से ये जो दूध है बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा और आपको बिल्कुल भी इसको ठंडा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक से दो मिनट के ही अंदर आप देखोगे जो स्टील है ना, इस दूध की सारी गर्माहट को अपने अंदर खींच लेगा और आपका दूध आप देखेंगे बिना थाली में पलटे ही दो मिनट के अंदर ही बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। चलिए दूध से जुड़ा हुआ एक दूसरा भी ट्रिक बताती हूँ, वो भी आपके काफ़ी काम आने वाला है। दोस्तों, कई बार हम खाना वगैरह खाते हैं और खाते खाते हमारे खाने में कोई बाल का टुकड़ा होता है, कभी-कभी निकल ही आता है और धोखे से हमारे गले के नीचे चला जाता है, बच्चों के चला जाता है, हम बड़ों के चला जाता है। तो आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक बता रही हूँ। आपको क्या करना है, दूध का ग्लास लेना है और इसके बाद आपको ले लेना है यहाँ पर चाकू। चाकू लेने के बाद आपको क्या करना है, इस दूध के ग्लास में डालना है और इसको इस तरह से आपको कट लगा देना है। ये देखिए, चाकू को आपको इस तरह से चलाना है जैसे कि आप दूध को ना काट रहे हो। और इसके बाद ये जो दूध है आप अपने बच्चे को दे सकते हैं, खुद भी पी सकते हैं और ये ट्रिक आप पानी में भी कर सकते हैं। दूध आपके पास नहीं है तो पानी को कट करके आप पी लीजिए। बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, ज़रूर से यूज़ कीजिएगा।
तो दोस्तों, ये कुछ ऐसे छोटे-छोटे से टिप्स एंड ट्रिक्स थे जिन्हें अगर आप यूज़ करते हैं तो आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होता है, होती है तो सिर्फ बचत ही बचत। इसलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर ज़रा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।